एक समय था जब मैं भी एक प्यारी थी, गुडिया सी, अपनी माता पिता की लाडली वेटी थी जैसे जैसे मैं बड़ी हुई, दिखने में और ज़्यादा सुन्दर होती गई और लाडली भी सारे कामों को जटपट पूरा कर देती थी, इसलिए मैं सब की पिरिया थी उस समय मेरी उम्रु तक्रीवन सोले वर्स की थी, कि अचानक इस प्यारी सी पिटिया के जीवन में अंधिरे ने दस्तक दी एक दिन जब मैं अपने खेतों से घर पापस आ रही थी, कि अचानक कुछ लड़कों की निगाहे मुझे पर पड़ी उनका इस तरह से देखना मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा था मैं घबरा गई थी, किसी अन्होनी की आशंका होने लगी थी अगले दिन जब मैं डरी सहमी थी, खेत पर खाना लेकर जा रही थी, कि वही लड़के मुझे उसी जगए पर फिर से मिले ऐसा लगा, जैसे वो मेरी ही बैतिक्षा कर रहे है उन्होंने मुझे घेर लिया और पकड़कर एक सुनसा जगए पर ले गए मैं असाय थी, अकेली थी, कोई भी मेरी आवाज को सुनने वाला नहीं था मेरी अस्मत को रोंदा जा चुका था, मेरे जीवन में अंधीरा ही अंधीरा था घर पहुँचकर जब मैंने अपने घर वालों को यह बात बताई तो ऐसा लगा कि सब मुझे ही कसुरवार की निगाहे से देख रहे है मेरी आवाज को बंद कर दिया गया, मेरा घर से निकलना बंद हो गया बाद में पता चला कि उन लड़कों ने अच्छी रखम देकर मेरे घर वालों को भूवन रखने की चेतावनी दी थी मैं उदास थी एक दिन मेरे अधिक ब्रोद करने पर मुझे जान से मार दिया गया अगले दिन अख़वार में मेरी भी ख़वर छपी थी आज मैं आपसे अन्रोद करती हूँ कि मेरी तरह किसी और मासुम की हत्या ने हो किसी और को मेरी तरह मनना न पड़े किर्पया अपनी आवाज उठाओ आवाज उठाओ आवाज उठाओ